नमश्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे आज मैं आप सब के सामने एक और कविता प्रस्तुत करने जा रही हूं जो मेरे साथ ही मित अर्विंद नेगी जी द्वारा लिखी गई है अर्विंद नेगी जी एक लेखक है, उनकी पुस्तक है अलबेला और वे कभी कविता भी लिखते हैं तो वे चाहते थे कि मैं उनकी एक कविता पढ़ूं जो उन्होंने मुझे भेजी वी है तो मैं आप सब के सामने उस कविता को प्रस्तुत करने की कोशिश करूंगी उम्मीद करूंगी कि जिस भाव से उन्होंने लिखा है मैं उस भाव से पढ़ पाऊं और अब हम कविता की सुरुवात करते हैं तो अब मैं कविता पढ़ लिखे हूं तो कविता है जब जब मैंने तुझको ढूंडा मंदिर वेद पुराणों में संतों की वाणी में और पंडितों के ब्याख्यानों में एक छवी देखी धुंदली सी किन्तों कहां कुछ स्पष्ट हुआ देखा जब तुझको खुद में बड़ा मुझे तब कश्ट हुआ जिसको अब तक ढूंडा भटक भटक वन वन में वो सदा था अंदर ही अंतर मन के उपवन में भीतर खोजा और फिर बाहर भी पाया और फिर सब कुछ समझ में आया रिक्षों के सौंदर्य में तू है नदियों के कलकल में तू पुस्पों की सुगंध में तू है सागर की हलचल में तू इतना मुझे भाव हुआ तू निकट करीब और पास हुआ मुझे भाव हुआ तू निकट करीब और पास हुआ मुझे तृष्णा में भाग रहा चनिक छण भंगुर जीवन अपसमाप्त हुआ नया जन्म और नया सवेरा नव जीवन नव प्राण बहिया एक नव युग का आगाज हुआ संदेहों का छण भर में रास हुआ यद्यपी मुझे में बुद्धी नहीं है गुप्त संकेतों को तेरे पड़ पाऊं ना ही सुर है मुझ में ऐसे जो मैं तेरी मधुर महिमा को गाऊं ना शब्द कोश में सब्द है ऐसे करुणा तेरी कैसे लिख पाऊं करुणा तेरी कैसे लिख पाऊं न सतकर्म है मेरे ऐसे जो तेरी माया को मैं जानू मगर इतना भी बहुत अधिक है तुझसे जब गुप्त संवाद हुआ संकेतों में कुछ कहता है तू सारे संदेह का अब हराश हुआ मिला मुझे था नियती से जादा मैं इतना भीतो योग्य न था हर चण परिवर्तित इस विराट ब्रह्मांड में अस्तित्त था वर्ना मेरा क्या किंतु प्रफुलिक चित्र है मेरा किंतु प्रफुलिक चित्र है मेरा जो रात के बाद हुआ सवेरा किन्तो प्रफुलिक चित्त है मेरा कि रात के बाद हुआ सवेरा संकेतों में जब सम्वाद हुआ सारे संदेहों का अब राश हुआ म्रिगतिशना से भटक रहा चण भंगुर ये जीवन अब समाप्त हुआ इस कविता को सुनने के लिए आशा है आप इसे पसंद करेंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद